हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे dalpakwan जो बहुत ही फेमस streetfood है। इसमें बेसिकली चने का दाल होता है और मैदे का पकवान बनता है जो खट्टी मीठी चटनी के साथ सर्व किया जाता है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे एक कप चने का दाल, जिसको दो से तीन घंटे के लिए पानी में भिगो देंगे ताकि दाल अच्छे से फूल जाए। आप देख सकते हैं हमारा दाल अच्छे से फूल गया है। बस दाल को दो बार पानी से धो लेंगे और प्रेशर कुकर में डाल देंगे। अब इसमें डेढ़ कप के करीब पानी डाल देंगे। साथ में एक छोटी चम्मच या स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। वन फोर्थ छोटी चम्मच हल्दी डाल देंगे और प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर कर लो मीडियम फ्लेम पे तीन सीटी आने तक पका लेंगे। चलिए जब तक हमारा दाल पक रहा है तब तक हम इमली की खट्टी मीठी चटनी बना लेते हैं। इमली की चटनी बनाने के लिए वन थर्ड कप ड्राई इमली को एक कप गर्म पानी में दो घंटे के लिए भिगो देंगे। उसके बाद मसल मसल कर इसका सारा पल्प निकाल लेंगे। हाथ या स्ट्रेनर की मदद से छान कर पल्प को अलग कर लेंगे। अब एक पैन को गैस पे गर्म होने के लिए रख देंगे। उसमें एक टेबलस्पून तेल डालेंगे और आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा जब थोड़ा सा चटकने लगेगा तो इमली के पल्प को इसमें डाल देंगे और बॉईल आने देंगे। जब इसमें बॉईल आ जाएगा तो आधे कप गुड़ को छोटे-छोटे टुकड़े करके इसमें डाल देंगे और चम्मच की मदद से मिला देंगे ताकि गुड़ जल्दी से मेल्ट हो जाए। जब गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच काला नमक डाल देंगे। सारे मसालों को चटनी में अच्छे से मिक्स कर देंगे और चटनी को थोड़ी गाढ़ी होने तक पका लेंगे। आप चटनी की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। बस अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और चटनी को एक बॉल में निकाल लेंगे। ये चटनी ठंडी होने पे थोड़ी और गाढ़ी हो जाती है। बस चटनी को अलग रख देते हैं। अब हम पकवान बना लेते हैं। पकवान बनाने के लिए मैंने एक बॉल में दो कप मैदा लिया है। एक छोटी चम्मच अजवाइन को इसमें क्रश करके डाल देंगे। अजवाइन को इस तरह हाथ पे क्रश करके डालने से अजवाइन का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। थ्री फोर्थ छोटी चम्मच या स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। मोयान के लिए तीन बड़े चम्मच तेल डाल देंगे।
अब मैदे को हाथ से अच्छे से मिला लेंगे। मैदे को इस तरीके से हाथ से मिलाने से हमारे जो पकवान हैं वो काफ़ी खस्ता बनेंगे। एक बार मुट्ठी बांध कर देख लेते हैं, हमारी मुट्ठी अच्छे से बंध रही है, इसमें मोयान की मात्रा बिल्कुल सही है। बस अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर जैसा हम समोसे या मठरी के लिए आटा लगाते हैं, बस वैसा ही सेमी सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। पानी बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा डालें, एक बार में ज़्यादा पानी ना डालें। हमने यहाँ पे सेमी सॉफ्ट आटा लगा लिया है। बस आटे को गीले कपड़े से ढककर 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ दें। इतना आटा लगाने में मैंने करीब आधा कप पानी का यूज़ किया है। हमारा दाल भी बनकर तैयार हो गया है। कुकर की सीटी अपने आप निकलने दें। उसके बाद कुकर का ढक्कन खोलेंगे। आप देख सकते हैं हमारे दाल अच्छे से गल गए हैं। अब करछी की मदद से थोड़े से दाल को घोंट देंगे, लेकिन दाल को ज़्यादा ना घोंटें, हमें ऐसे खरे खरे दाल ही चाहिए। बस दाल में तड़का लगा लेते हैं। तड़का लगाने के लिए मैंने कढ़ाई को गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें टू टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। वन फोर्थ छोटी चम्मच हींग डाल देंगे। एक सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। जीरा जब चटकने लगेगा तो एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। साथ में एक इंच बारीक कटा हुआ अदरक का टुकड़ा डाल देंगे। मिर्ची और अदरक को एक मिनट के लिए भून लेंगे। थोड़े से बारीक कटे हुए धनिया पत्ती डाल देंगे। धनिया पत्ती को भी आधे मिनट के लिए भून लेंगे। उसके बाद सारे मसाले डाल देंगे। एक छोटा चम्मच भुना जीरा पाउडर डालेंगे। एक छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। एक छोटी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और एक छोटी चम्मच अमचूर पाउडर डाल देंगे। मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच अमचूर पाउडर डाला है और आधी छोटी चम्मच अमचूर पाउडर मैंने बाद में डाला था। बस मसाले को मिक्स कर लेंगे और दाल को डाल देंगे। दाल को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक बॉयल आने तक पका लेंगे।
पकवान के साथ जो दाल सर्व की जाती है वो थोड़ी गाढ़ी होती है, तो दाल की कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी होनी चाहिए। बस गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। हमारी दाल बनकर तैयार है। बस अब पकवान बना लेते हैं। आटे को रेस्ट किए पंद्रह मिनट हो गए हैं। आटे को एक बार और अच्छे से गूंथ लेंगे और नींबू की साइज़ का लोई तोड़ लेंगे। बस मैंने सारी लोई बना ली है। बस अब एक लोई लेंगे और उसको पेड़े का आकार दे देंगे और बेलन की मदद से जैसा हम चपाती बेलते हैं वैसा ही बेल लेंगे। यहाँ पे आटा बेलने के लिए तेल या सूखे आटे की ज़रूरत नहीं है, इसे आप बहुत आसानी से बेल सकते हैं। थिकनेस जितनी हम चपाती की रखते हैं उतनी ही रखेंगे। बस अब हम एक फोक लेंगे और अच्छे से पूरे पकवान में छेद कर देंगे ताकि जब हम इसको तलें तो ये फूले ना। इसी तरीके से हम सारे पकवान बेल कर तैयार कर लेंगे। बस अब हम इसको तल लेते हैं। तलने के लिए हम एक कढ़ाई में तेल डालकर गरम कर लेंगे। तेल का टेम्परेचर हम एक बार चेक कर लेते हैं। हमने थोड़ा सा आटा डालकर चेक कर लिया, हमारा आटा ऊपर आ गया है, मतलब तेल अच्छे से गर्म हो गया है। पकवान को तलने के लिए हमें मीडियम हॉट ऑयल की ज़रूरत है। बस पकवान को तेल में डाल देंगे। डालने के साथ हिलाएं ना, पहले एक तरफ से अच्छे से सिकने दें। जब एक तरफ से अच्छे से सिक जाएगा तब पलट देंगे। पकवान को आप बिल्कुल लो फ्लेम पे सेकें, अदरवाइज़ ये क्रिस्पी नहीं होंगे। और दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक सेंक लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा पकवान गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो गया है। बस इसको तेल में से निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम सारे पकवान फ्राई करके तैयार कर लेंगे। बस हमारे सारे पकवान बन गए हैं। अब हम इनको सर्व कर लेते हैं। एक बॉल में दाल को सर्व कर लेंगे। ऊपर से थोड़े कटे हुए प्याज, टमाटर और धनिया पत्ती से गार्निश कर देंगे।
बस तैयार है हमारे dalpakwan. आप चाहें तो पकवान के ऊपर भी दाल और चटनी को डाल के सर्व कर सकते हैं या मेरी तरह अलग-अलग भी सर्व कर सकते हैं। हमारे जो पकवान हैं वो काफ़ी क्रिस्पी बने हैं। तो आप भी इस मज़ेदार सी रेसिपी को अपने घर पे बनाएं और बताएं आपको कैसी लगी। Thank you.